आप सभी का मौसम तक चैनल पर हार्दिक अभिनंदन है। आज भारत का हिंदू नववर्ष शुरू हो रहा है और आज ही नवरात्रि है। इस दिन की, इस पावन पर्व की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। मेरी कामना है कि मेरे जो साथी हैं, मेरे जो मित्र हैं, जो मौसम तक चैनल से जुड़े हैं, किसान भाई हैं और साथ ही समस्त देशवासी हैं, उनका जीवन इस आने वाले नव संवत्सर में, जो कि 2080 संवत्सर है, विक्रम संवत है, इसमें जीवन सुखमय रहे, मंगलपूर्ण रहे। और दोस्तों, हम उस दिन नववर्ष मनाते हैं जब पूरी प्रकृति नए कलेवर में होती है, नए स्वरूप में होती है, प्रकृति का नया श्रृंगार हो चुका होता है। और इसीलिए भारत की हर एक परंपरा को आज धीरे-धीरे विश्व वैज्ञानिक परंपरा मानने लगा है और उसका अनुकरण करने लगा है। हमें भी उस अपनी जड़ों की तरफ देखना होगा और अपनी उस जड़ पर गर्व करना होगा, न कि पश्चिम का अनुकरण। इस बुलेटिन में हम बात करेंगे अगले तीन दिनों के मौसम की, लेकिन उससे पहले आपको बता दूँ कि अब तक प्री मानसून वर्षा की स्थिति क्या है। आज 22 मार्च है और 1 मार्च से लेकर 22 मार्च के बीच में पूरे भारत में जो बारिश का आंकड़ा है वो सामान्य से ऊपर पहुँच गया है। ये आ, शुभ समाचार नहीं है। हालाँकि ये सब जानते हैं कि जो बारिश हुई है उससे काफ़ी नुकसान पहुँचा है पूरे देश में। तमाम जगहों पर फसलों को 20% अधिक बारिश हो गई है पूरे भारत में। 19.8 की जगह पर 23.7 मिलीमीटर वर्षा रिकॉर्ड की गई है। और <clears throat> अगर इसको हम सब डिवीज़न के हिसाब से देखें तो दक्षिण भारत में एक ज़्यादा बारिश हुई है और आंकड़ा बारिश का है 24.7 मिलीमीटर, लगभग डेढ़ गुना अधिक वर्षा रिकॉर्ड की गई है जितनी होती है उससे। और मध्य भारत में हालात और अलग हैं। यहाँ पर सामान्य से एक सौ छियानवे प्रतिशत अधिक वर्षा रिकॉर्ड की गई है, छः मिलीमीटर की जगह पर सत्रह दशमलव सात मिलीमीटर वर्षा हुई है। अगर हम अलग-अलग रीजन के हिसाब से देखें तो आप देखिए गुजरात में लगभग पाँच पाँच हज़ार प्रतिशत का अंतर है। वजह यह है कि जहाँ पर शून्य दशमलव दो मिलीमीटर वर्षा रिकॉर्ड की जाती है वहाँ पर रिकॉर्ड की गई ग्यारह मिलीमीटर। सौराष्ट्र और कच्छ में, गुजरात रीजन में, यानी गुजरात में बारिश बिल्कुल नहीं होती है और वहाँ पर बारिश हुई है जो फसलों के लिए काफ़ी घातक है। और इसी तरह से उत्तर पश्चिम भारत की बात अगर कर लें तो यहाँ पर भी सामान्य से अब चौ-, चौंतीस प्रतिशत की कमी रह गई है, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। और कमी कहाँ पर रह गई है ये मैं आपको बता दूँ, हिमाचल प्रदेश में छप्पन प्रतिशत की कमी है और जम्मू कश्मीर, लद्दाख और जम्मू कश्मीर और लद्दाख में तिरसठ प्रतिशत की कमी है। बाकी जगहों पर सामान्य से अधिक वर्षा है, बारिश के आंकड़ों में अधिक, बारिश का आंकड़ा जो है वो अधिक है सामान्य से। और इसके बाद उत्तर भारत की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सामान्य से ग्यारह प्रतिशत ज़्यादा बारिश हुई है, तैंतीस दशमलव छः मिलीमीटर की जगह पर सैंतीस मिलीमीटर वर्षा रिकॉर्ड की गई है। और अब अगले तीन दिन यानी बाईस, तेईस और चौबीस मार्च को पूरे भारत में कैसा मौसम रहेगा, आइए इसकी बात कर लेते हैं।
यहाँ पर आप देखिए आज की स्थिति यह है कि तमाम जगहों पर बारिश से लोगों को राहत मिल रही है, लेकिन पश्चिम की जो तस्वीर है, भारत के पश्चिम से जो तस्वीर दिखाई दे रही है, ये तस्वीर भारत को डराने वाली है और ये तस्वीर आने वाले समय में भारत के लिए सच साबित होने वाली है, क्योंकि भारत के कई राज्यों पर फिर से बारिश का एक नया दौर शुरू होने की संभावना, आशंका नजर आ रही है। फिलहाल अगले 24 घंटों की बात हम कर रहे हैं, आज की बात करें तो आज जम्मू कश्मीर से लेकर उत्तराखंड के बीच में बहुत लाइट रेन हो सकती है। उत्तर प्रदेश और हरियाणा के अधिकांश इलाकों से लेकर बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और मध्य प्रदेश के लगभग सभी क्षेत्रों में, उत्तरी हरियाणा, उत्तरी छत्तीसगढ़, उत्तरी ओडिशा और महाराष्ट्र के अधिकांश भागों में, गुजरात में लगभग सभी जगहों पर शुष्क मौसम रहने की संभावना है। लेकिन मॉइस्चर थोड़ा बहुत है हवाओं में और जैसे ही टेम्परेचर बढ़ेगा गुजरात के ऊपर, राजस्थान के ऊपर और साथ ही जो पश्चिम से बादल आ रहे हैं, ये सारे बादल पंजाब, हरियाणा, दिल्ली के पश्चिम में, उत्तरी और उत्तर पश्चिमी राजस्थान और गुजरात के पश्चिमी भागों पर आज पहुँच सकते हैं। और कहीं-कहीं पर यहाँ राजस्थान में, पंजाब और हरियाणा के पश्चिमी भागों में और गुजरात के कुछ हिस्सों में बूंदाबांदी हो सकती है। दिल्ली में बारिश की उम्मीदें नहीं है और उत्तर प्रदेश में भी लगभग सभी जगहों पर बारिश की उम्मीदें नहीं है। हवाओं की रफ्तार आज बढ़ेगी, जिसकी वजह से दिन का टेम्परेचर भी काफ़ी बढ़ जाएगा। इधर आप देख सकते हैं दक्षिणी छत्तीसगढ़ और ओडिशा के दक्षिणी हिस्सों के साथ साथ तटीय आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और तमिलनाडु के तमाम इलाकों में कुछ बारिश होने की संभावना है। पूर्वोत्तर में ज़्यादा वर्षा के संकेत नजर आ रहे हैं। और इसके बाद 23 मार्च की स्थिति देखते हैं। 23 मार्च को जब डब्ल्यूडी उत्तर भारत के पहाड़ों के करीब पहुँच जाएगा, उस दौरान जो इसके प्रभाव से बनने वाला सर्कुलेशन होगा वो सेंट्रल पाकिस्तान और इससे सटे हुए राजस्थान के ऊपर होगा। और ये सिस्टम <clears throat> आप देख सकते हैं कि इससे पहले नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी इन चार महीनों में, जो कि एक तो पोस्ट मानसून सीजन के समय का समय था दिसंबर तक, उसके बाद जनवरी फरवरी विंटर सीजन था। इस दौरान जब डब्ल्यूडी के साथ स्ट्रॉन्ग सर्कुलेशन यहाँ पर बनता है और पहाड़ों के साथ साथ मैदानी इलाकों में जब गेहूँ की फसल, रबी की जो फसलें हैं, गेहूँ, चने, सरसों और मटर की, इन सभी फसलों को जब सिंचाई की ज़रूरत होती है तब कई बार यहाँ पर बारिश होती है और उस बारिश से फसलों की सिंचाई हो जाती है, किसानों को फ़ायदा पहुँचता है। लेकिन उस दौरान बारिश नहीं हुई। लेकिन ये सिस्टम इस समय इतना स्ट्रांग बन रहा है कि ये फिर से किसानों को डरा रहा है। और ये सिस्टम जब मूव करेगा, आगे बढ़ेगा दोस्तों, तो अनुमान यह है कि 23 मार्च को पंजाब के कुछ भागों में, हरियाणा के कुछ हिस्सों में और राजस्थान के चूरू से लेकर जैसलमेर के बीच में, गंगानगर, बीकानेर, बाड़मेर, जोधपुर तक इन भागों में बारिश का एक नया दौर 24 मार्च को शुरू, 23 मार्च को शुरू हो सकता है। और इसके चलते यहाँ पर काफ़ी बारिश रिकॉर्ड की जा सकती है। पूर्वी राजस्थान में और साथ ही साथ हरियाणा के अधिकांश इलाकों में, दिल्ली और वेस्ट यूपी के कुछ भागों में तथा उत्तर पश्चिमी मध्य प्रदेश, जिसमें ग्वालियर, शिवपुरी, श्योपुर, नीमच, रतलाम, मंदसौर, इन भागों में कुछ स्थानों पर वर्षा की गतिविधियाँ शुरू होंगी। इसके साथ साथ बारिश की शुरुआत हो सकती है, फिर से नया दौर शुरू हो जाए कच्छ और सौराष्ट्र के रीजन में, उत्तरी पूर्वी गुजरात के क्षेत्रों में और साथ ही पर्वतीय इलाकों में कश्मीर से लेकर उत्तराखंड के बीच में बारिश और बादल बढ़ जाएँगे। कश्मीर और हिमाचल में कई जगहों पर मध्यम से भारी वर्षा होने की संभावना दिखाई दे रही है। उत्तराखंड और लद्दाख में फिलहाल कुछ स्थानों पर बारिश होगी। उत्तर प्रदेश में बाकी जगहों पर आगरा, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, शामली, बागपत, मेरठ, मुरादाबाद, सहारनपुर, इन भागों में जरूर चांसेस रहेंगे कल, लेकिन बाकी जगहों पर फिलहाल क्लियर वेदर रहेगा। ये राहत की बात है, लेकिन <clears throat> बादल कई जगहों पर यहाँ पर पहुँचते रहेंगे। बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और छत्तीसगढ़, ओडिशा के अधिकांश भागों में, मध्य प्रदेश के बाकी क्षेत्रों में मौसम मुख्यतः साफ रहेगा, लेकिन बालाघाट, मांडला में कहीं कहीं पर वर्षा हो सकती है। तटीय आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में तथा महाराष्ट्र के विदर्भ और मराठवाड़ा के दक्षिणी क्षेत्रों में कुछ स्थानों पर हल्की वर्षा होने के संकेत नजर आ रहे हैं। तमिलनाडु के तटीय इलाकों में और इंटीरियर केरल में कुछ स्थानों पर वर्षा हो सकती है। पूर्वोत्तर में एज यूजुअल बारिश लगातार जारी रहेगी। और उसके बाद 24 मार्च की स्थिति देख लेते हैं। 24 मार्च को बारिश का जो प्रभाव है, 23 मार्च की रात से 24 मार्च की लगभग दोपहर 10-11 बजे तक ये बादल जो होंगे वो तमाम पंजाब और हरियाणा के तमाम इलाकों के साथ साथ उत्तराखंड के ऊपर घने बादल आ जाएँगे। दिल्ली पर लगातार घने बादल छाए रहेंगे 23 मार्च की रात से 24 मार्च की दोपहर तक, और इसी तरह से उत्तर प्रदेश में तमाम जगहों पर बादल होंगे और उत्तरी पूर्वी राजस्थान के तमाम इलाकों में बादल होंगे। तो इन सभी भागों में बारिश होने की संभावना है। पश्चिमी मध्य राजस्थान में या गुजरात में और दक्षिण पश्चिमी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र के पश्चिमी भागों में, कर्नाटक और गोवा, केरल, तमिलनाडु, इन भागों में ज़्यादातर जगहों पर शुष्क मौसम रहेगा। मध्य प्रदेश के उत्तरी भागों में ग्वालियर से लेकर जबलपुर तक, उत्तरी भागों में सागर, सतना, पन्ना, जबलपुर, मांडल, सीधी, सिंगरौली, शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी, खजुराहो और पन्ना, टीकमगढ़, इन भागों में कई जगहों पर वर्षा होने के संकेत हैं। और जबलपुर, मांडला, बालाघाट, कटनी, शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी, इन भागों में कुछ स्थानों पर वर्षा होने की संभावनाएँ दिखाई दे रही हैं। छत्तीसगढ़ में कई जगहों पर बारिश शुरू हो जाएगी और विदर्भ में भी बारिश होगी। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में भी कई जगहों पर और तमिलनाडु में भी कई जगहों पर बारिश होने के संकेत यहाँ पर नजर आ रहे हैं। पूर्वोत्तर भारत में मध्यम से भारी वर्षा का सिलसिला यूँ ही बना रहेगा। तो दोस्तों, आफत की बारिश यहाँ पर कई जगहों पर देखने को मिलेगी। पंजाब में और हरियाणा में कई जगहों पर 25 24 मार्च को मध्यम से भारी वर्षा हो सकती है। दिल्ली में भी 24 मार्च को भारी बारिश हो सकती है और इस बारिश के साथ ओले गिरने और तेज हवाएँ चलने, बादलों की गर्जना के साथ बिजली कड़कने, बिजली गिरने की आशंकाएँ भी रहेंगी। कश्मीर से उत्तराखंड के बीच में भी कई जगहों पर बर्फबारी काफी तेज हो सकती है। तो ये चुनौती भरा मौसम 24 मार्च को उत्तर भारत के तमाम राज्यों के लिए रहेगा। बाकी जगहों पर अपेक्षाकृत हालात बेहतर रहेंगे। बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल में, पूर्वी उत्तर प्रदेश में अपेक्षाकृत हालात बेहतर रहेंगे। लेकिन यहाँ पर उत्तर प्रदेश में आप देखिए, लखनऊ के पूरब में बहराइच तक, इधर फतेहपुर और प्रयागराज तक, आगरा तक, इन तमाम जगहों पर बारिश होने की संभावना है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। लगातार मेरे साथ बने रहिए, मैं आपकी आप तक मौसम की पूरी जानकारी पहुंचाने का प्रयास करता रहूंगा लगातार। और बस आपको करना होगा कि मौसम तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है। लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।